जय हिंद। Gadar2 का ट्रेलर जल्द ही रिलीज होने वाला है और इसके जस्ट ही बाद Gadar2 फिल्म भी आने वाली है जिस, जिसका लोगों को काफ़ी दिनों से इंतजार था। लोग एक दो दिन नहीं, एक दो महीने नहीं, लगभग सालों साल से इसका इंतजार था। Gadar2 फिल्म गदर 1 से लगभग 22-23 साल के बाद आने Gadar2 रिलीज होने जा रही है, लेकिन लोगों ने लगभग 2020-21 से ही उम्मीद लगाए बैठे हैं कि अब Gadar2 रिलीज होगा, अब Gadar2 रिलीज होगा और Gadar2 का ट्रेलर जल्द ही आने वाला है। यानी आज ही के दिन 27 जुलाई 2023 के दिन ही आने वाला है Gadar2 का ट्रेलर। इसका टीजर पहले रिलीज किया जा चुका है, अब इसका ट्रेलर आने वाला है और इसके जस्ट बाद Gadar2 फिल्म भी आने वाली है। कुछ लोगों का कहना है कि उन्हें Gadar2 फिल्म पहले से दिख गया है। वो कैसे? सीमा और सचिन के मामला है, जो pakistan से जो सीमा हैदर आई है उन्होंने अपना Gadar2 फिल्म दिखा दी है, वो स्वयं आ गई है दूसरे पार्ट में, ऐसा लोगों का कहना है। बट ये असली sunny deol का जो Gadar2 movie आने वाली है उसको हम लोग देखेंगे। ज़्यादा दिन इंतजार की घड़ी नहीं रही है, बहुत ही जल्द हम लोगों को Gadar2 trailer के बाद अब हम लोग को Gadar2 फिल्म भी देखने को मिलेगा। इसमें मेन कैरेक्टर के रूप में sunny deol, amisha patel व उत्कर्ष शर्मा है। लोगों ने Gadar2 के टीजर को काफ़ी अधिक पसंद किया है और बेसब्री से Gadar2 के ट्रेलर का इंतजार कर रहे हैं और Gadar2 के ट्रेलर से ज़्यादा बेसब्री से Gadar2 फिल्म का इंतजार कर रहे हैं। अब लोगों की उत्सुकता इतनी बढ़ गई है कि वे अब खुद को कंट्रोल करने में सक्षम नहीं है। लोगों की इतनी असक्षमता बढ़ गई है इस फिल्म को लेकर। इस फिल्म में ना जाने छोटा pakistan को sunny deol रहने देंगे या नहीं। पिछले बार तो हैंडपंप उखाड़ दिए थे, इस बार क्या उखाड़ देंगे, उसका बोरवेल वगैरह या फिर क्या उखाड़ देंगे मुझे भी पता नहीं है। चलो हम लोग देखेंगे Gadar2 फिल्म में। हाँ, हालांकि अभी जो यानी इस फिल्म के निर्माताओं का कहना है कि 27 जुलाई को इसका ट्रेलर, ट्रेलर को रिलीज किया जाए। इसके जस्ट पश्चात महज 15 दिन के बाद यानी 11 अगस्त को इस फिल्म को भी रिलीज किया जाए, ताकि क्या हो, ट्रेलर को देखकर जो उसके फैंस के मन में जो इच्छा जो जगी हो वह लगभग बनी रहे, इच्छा उसका डाउन ना हो, इस प्रकार से। इसलिए ग्यारह अगस्त के दिन Gadar2 movie आने वाला है। यह movie हिट नहीं, सुपर हिट नहीं, यह movie ब्लॉकबस्टर होने वाला है और pakistan की आक्रोश फिर से इसमें देखने को मिल सकती है। फिर से आक्रोश क्यों मिल सकती है? इसका पहला कारण सीमा हैदर व सचिन मीना की कहानी हो सकती है, व दूसरा कारण पहला गदर 1 के कारण ही तो pakistan पहले से नाखुश है sunny deol पे, और दूसरा Gadar2 के कारण और भी यह नाखुश हो जाएगा। इसलिए यहाँ, यहाँ पे फिर से pakistan की आक्रोश देखने को मिल सकती है। गदर फिल्म के कारण sunny deol pakistan में बैन है, अर्थात sunny deol pakistan नहीं जा सकते। आप लोगों को क्या लगता है कि sunny deol को pakistan से ज़िंदगी में कभी भी अनबैन किया जा सकता है, यानी sunny deol कभी pakistan भ्रमण कर सकते हैं? आप लोग को ऐसा उम्मीद है? अब Gadar2 आ रहा है तो इससे और भी ज़्यादा pakistan वालों को मिर्ची लगेगी, इससे और भी उन लोगों के लिए समस्या बढ़ जाएगी। पहला movie में sunny deol ने हैंडपंप उखाड़ दिया था, अब दूसरा movie में क्या उखाड़ेंगे हम लोग देखना होगा। पूरा pakistan को नहीं साफ कर दे या फिर बलूचिस्तान को ना अलग कर दे। चलिए हम लोग इस movie को देखेंगे। आप लोग इस फिल्म के बारे में क्या सोचते हैं अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। तब तक के लिए धन्यवाद।